Hello friends, BSc fourth semester chemistry unit four आज हम लोग शुरू करेंगे यूवी विजिबल स्पेक्ट्रोस्कोपी अवशोषित स्पेक्ट्रोस्कोपी, जिसमें आज इसका पहला लेक्चर है Types of Spectrum. ठीक है, स्पेक्ट्रम दो टाइप का होता है, उत्सर्जन स्पेक्ट्रम और अवशोषण स्पेक्ट्रम। इसके बारे में इस video me हम देखेंगे। ठीक है, तो यार video आपका इंपॉर्टेंट होने वाला है, पहला video इस चैप्टर का, तो यार प्लीज़ video को लास्ट तक देखना। तो चलो बात करते हैं Types of Spectrum की। ठीक है, तो बात करें स्पेक्ट्रम, स्पेक्ट्रम आपका दो टाइप का होता है। स्पेक्ट्रम क्या होता है आपका, दो टाइप का होता है, दो प्रकार का होता है। पहला होता है उत्सर्जन स्पेक्ट्रम और दूसरा अवशोषण स्पेक्ट्रम। ठीक है, तो चलो एक एक करके दोनों को देखते हैं। पहला आपका है उत्सर्जन स्पेक्ट्रम, Emission Spectrum. ठीक है, तो पढ़ो, कह रहा है जब किसी प्रिज्म में से होकर निकलने वाली प्रकाश किरण को सीधे ही स्पेक्ट्रोस्कोपी से देखा जाए तो इस प्रकार प्राप्त स्पेक्ट्रम को Emission Spectrum अर्थात उत्सर्जन स्पेक्ट्रम कहते हैं। क्या कहा गया, मान लो प्रिज्म है, उससे निकलने वाली जो प्रकाश किरण है उसे अगर आप सीधे ही स्पेक्ट्रोस्कोप से देखो तो उससे जो प्राप्त होने वाला स्पेक्ट्रम होगा भैया वही आपका उत्सर्जन स्पेक्ट्रम होगा। ठीक है, मान लो कोई प्रिज्म है, ठीक है, प्रिज्म है मान लिया कोई, अब इससे जो सीधे आने वाली रेडिएशन अगर आप इसे सीधे ही स्पेक्ट्रोस्कोप से देखो तो इससे जो प्राप्त होने वाला स्पेक्ट्रम होगा वो क्या होगा आपका, वो क्या होगा, वही आपका होगा उत्सर्जन स्पेक्ट्रम, Emission Spectrum. ठीक है, मतलब इस पे आपको पता है जब पड़ेगी तो विभिन्न रंगों में बढ़ जाएगी तो वही स्पेक्ट्रम होगा। ठीक है, तो जब किसी प्रिज्म में से होकर निकलने वाली प्रकाश किरण को सीधे स्पेक्ट्रोस्कोप से देखा जाए तो इस प्रकार प्राप्त स्पेक्ट्रम को Emission Spectrum कहते हैं। अब जब कोई पदार्थ सॉलिड या गैस स्टेट में हाई टेम्परेचर अर्थात उच्च ताप में गर्म किया जाए तो प्राप्त रेडिएशन को प्रिज्म से गुजारा जाए तो स्पेक्ट्रोस्कोप से देखने पर जो स्पेक्ट्रम प्राप्त होता है वही आपका होता है उस उत्सर्जन स्पेक्ट्रम। ठीक है, क्या कहा गया, सॉलिड या गैस स्टेट में हाई टेम्परेचर पर गर्म किया जाए तो जो रेडिएशन को प्रिज्म से जब गुजारा जाएगा और आप उसे स्पेक्ट्रोस्कोप से देखते हो तो जो इसके जो स्पेक्ट्रम प्राप्त होगा वही उत्सर्जन स्पेक्ट्रम होगा। देख सकते हो चित्र आपको इस पे शो हो रहा है, तो देख सकते हो इस पे आपको दिखाया गया है कि अगर रेडिएशन आपकी प्रिज्म से होकर गुजरे और आप उसे स्पेक्ट्रोमीटर स्पेक्ट्रोस्कोपी से देखो और उसका जो आप जब उसको फिर आप क्या करो उसका इसको रिकॉर्ड करोगे तो जो स्पेक्ट्रम प्राप्त होगा वही स्पेक्ट्रम आपका कौन सा स्पेक्ट्रम होगा, उत्सर्जन स्पेक्ट्रम होगा। ठीक है, तो ये बात है Emission Spectrum की। लोग पढ़ भी सकते हो कि जब किसी प्रिज्म से होकर निकलने वाली प्रकाश किरण को सीधे स्पेक्ट्रोस्कोप से देखा जाए तो वही Emission Spectrum, या सॉलिड या गैस स्टेट में पदार्थ को हाई टेम्परेचर पर गर्म किया जाए तो जो प्रिज्म से आप प्रिज्म से आने वाले रेडिएशन को स्पेक्ट्रोस्कोप से देखो, रिकॉर्ड करो उसको, तो वही उत्सर्जन स्पेक्ट्रम होगा। ठीक है, अब बात करते हैं अवशोषण स्पेक्ट्रम, Absorption Spectrum की। तो देखो इसे भी पढ़ते हैं हम लोग। तो ये अवशोषण स्पेक्ट्रम क्या होता है आपका, तो जब कोई रेडिएशन जैसे श्वेत प्रकाश मतलब वाइट लाइट या वाष्प अथवा रंगहीन सॉल्यूशन से होकर प्रवाहित की जाए, ठीक है, तो सतत स्पेक्ट्रम में ब्लैक लाइंस दिखाई देती हैं। क्या कहा गया, जब किसी रेडिएशन, किसी विकिरण को आप श्वेत प्रकाश, वाष्प या किसी रंगहीन विलयन में पिलाओ, मतलब उससे प्रवाहित कराओ, तो आपको सतत स्पेक्ट्रम में काली रेखाएं दिखती हैं, ठीक है, काली रेखाएं दिखती है, यही आपकी अवशोषण स्पेक्ट्रम वाली होती है, ठीक है। आगे बढ़ो, इन काली रेखाओं के दिखने का कारण यह है कि जब लाइट पदार्थ के सॉल्यूशन में प्रवाहित किया जाता है तो पदार्थ कुछ रेडिएशन अवशोषित कर लेता है, एब्सॉर्ब मतलब उसको एब्जॉर्ब कर लेता है, ठीक है, एब्जॉर्ब कर लेता है। दिखने का कारण क्या है, लाइट पदार्थ के सॉल्यूशन में प्रवाहित होने पर क्या होता है, पदार्थ कुछ रेडिएशन को एब्जॉर्ब कर लेता है, उसे अवशोषित कर लेता है, ठीक है। तो ये बात है कि उसको क्या कर ले, अवशोषित कर लेता है। आगे बढ़ो, कह रहा विलयन से निकलने वाले लाइट का स्पेक्ट्रम, विलयन से निकलने वाले लाइट का स्पेक्ट्रम लेने पर इन अवशोषित हो जाने वाली, इन अवशोषित हो जाने वाली विकिरणों के स्थान पर ब्लैक लाइंस आ जाती हैं, काली रेखाएं आ जाती हैं। मतलब विलयन से निकलने वाले लाइट का अगर आप स्पेक्ट्रम लेते हो स्पेक्ट्रोस्कोपी से, तो विकिरणों के स्थान मतलब किरणों के स्थान पर क्या काली रेखाएं दिखने लगती हैं, ठीक है, काली रेखाएं दिखने लगती हैं। आप पढ़ो, कह रहे हैं इस प्रकार जो काली रेखाएं प्राप्त होती है इसे ही Absorption Spectrum कहते हैं, अवशोषण स्पेक्ट्रम कहते हैं। आपको देख सकते हो चित्र भी इस पे पूरा शो हो रहा है, ठीक है, कि आपका यहाँ से आपका जब सोर्स जाएगा प्रिज्म से पड़ेगा और आप जब उसे स्पेक्ट्रोमीटर से देखोगे तो आपको काली रेखाएं उस पर दिखेंगी, ठीक है। तो ये बात है, जब उसे मतलब आप क्या करो उसका, उसे जब किसी सॉल्यूशन से प्रवाहित किया जाएगा तो सॉल्यूशन क्या करेगा, उसका कुछ भाग अवशोषित कर लेगा, जिससे काली रेखाएं दिखेंगी और यही काली रेखाएं अवशोषण स्पेक्ट्रम है, ठीक है। देख सकते हो जैसे श्वेत प्रकाश वाष्प अथवा रंगहीन सॉल्यूशन से प्रवाहित किया जाता है तो सतत स्पेक्ट्रम में ब्लैक लाइंस हो जाती है और इन्हीं काली रेखाओं को आपको अवशोषण स्पेक्ट्रम हम लोग कहते हैं, ठीक है। तो भाई देख सकते हो ये था आपका स्पेक्ट्रम क्या होता है, उत्सर्जन स्पेक्ट्रम और अवशोषण स्पेक्ट्रम, दोनों टाइप हो गए इसके। तो वीडियो अच्छा लगा हो यार लाइक जरूर कर देना और प्लेलिस्ट पे और भी वीडियो आप जाके चेक कर सकते हो।